मुझे एक एक की चीक सुनी है की तरब से कैसे रिवी मिलने है फिल्म को मुवी को अभी भी निगेडिव रिवी मिल रहे है सब जानेंगे बस कुछी देर में लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों सलमान खान के साथ पूजा हेगरी की ये केमेस्ट्री पहली बार बड़े परदे पर लोगों को देखने को मिल रही है जिसे लोग पसंद भी काफी कर रहे है देखा जाये तो मुवी की स्टोरी लाइन एक दब मैबरेज है सिंपल है कुछ जिगा मुवी खीचा गया है लेकिन समपार्ट मुवी अमीजिंग सील्स है जो लोगों को थेटर्स में सीटियां और तालिया मानने पर मजबूर करी दे रहे है बता दू तो सुपरिश्टार सल्मान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान जवर्दस तांडव कर रही है सिनेमा घरों में साथी बॉक्स अपस में भी हर दिन एक नया रिकॉर्ड सेट करके फिल्म ताबर तोड कमाई रोज अपने खाते में रख रही है इतना तो है सल्मान भाई को अब बॉक्स अइस पर कमाई करने से किसी का बाप नहीं रोख सकता दूसरा मूबी भी जवर्दस हिट हुई है समप पार्ट एक्षन ने जनता का दिल लूट लिया है एक्षन में जो डाइरेक्षन हुआ है एक नमबर है भाई साथ दोस्तो फैमिली ड्रामा और एक्षन से भरपूर फिल्म किसी का भाई किसी की जान का कॉंटेंट सुपर फैमिली एंटरेंमेंट के परपस से है जिसको ओडियन्स विद फैमिली काफी इंजोई कर रही है जिहां दोस्तो मूबी को फराज साम जी के डाइरेक्षन में लगभग में लगभग 120 करोन के बजट में बनाया गया है जिसमें आपको भेतरीन स्टार कास पुजा हेगडे सेकंड लीड में दिखेंगी जो भाईजान के भरपूर साथ दे रही है साथी वैंकटेस डगुबत्ती, जगपती, जो विलेन है, राघप जुयाल, सहनाज गिल, जस्सी गिल और रामचरन जैसे दिगज स्टार भी सपोर्ट रोल में देखने को मिलेंगे जिहां दोस्तो फराज साम जी के डाइरेक्षन में इस बार दमतो है क्योंकि काफी लंबे टाइम से इनकी मूवी पिटी जा रही थी, लेकिन सलमान के स्टारडव ने मूवी और डायरेक्षन को चारचान लगा दिया है जिहां दोस्तो अपने पहले दिन 15 करोन का जबरदस कलेक्षन करते हुए दूसरे दिन अमेजिंग बाउंच बैक करके 90% की ग्रोथ के साल लगबग 26 करोन से उपर का अकड़ा अपने नाम करा था वहीं तीसे दिन भी जबरदस कमाई अपने खाते में रखी थी लगबग 27 करोन की इसके साथ पहले तीन दिन का बॉक्स ओपिस कलेक्षन इंडियन बॉक्स ओपिस से लगबग 68 करोन के उपर सेट कर दिया था वहीं अपने चौते दिन भी क्या जबरदस ट्रेंड करते नजर आई सिनेमा घुरों में जबकि मंडे वरकिंग डे भी होता है उसके बावजूद लगबग 10 करोन 50 लाग तक का जबरदस होल्ड अपने चौते दिन में देखने को मिला था इसी के साथ पहले 4 दिन का इंडियन बॉक्स ओविस कलेकilah लगबग 68 करोन के उपर सेट कर दिया है और पूरी दुनिया से पहले 4 दिन में लगबग 127 करोन के उपर कमाई अपने खाते में रख लिए थी बात करें कलियानी डे 5 के box office scenario की तो यस कल अच्छा खासा growth करते हुए लगबग 8 क्रोर का big collection सिर्फ Indian box office से करा और यहां तक अपने पहले 5 दिन का total box office collection 86 क्रोर के उपर set कर दिया था और इसी के साथ भाय जान के career की शोल भी Indian grosser movie सावुत ही जिसने 100 क्रोर के उपर आकरा set किया है बात करें आ जानी day 6 में क्या हाल है movie के तो यस 70 लाग का जबरदस advance लेत हुए morning से ही लगबग 8-9% की occupancy rate morning में था और evening और afternoon में भी same trend देखने को मिल रहा है और end of the day लगबग 7 करोर तक का आकरा अपने नाम कर लेगी movie इसे के साथ total इंडे box office collection 93 करोर तक set कर लेगी वहीं होट जाएगा किसी की भाई किसी की जान फिल्म का तो तो मैंने बहुत बोल लिया अब आप की बारी यह आप दो बताएंगे कि क्या भाई जान की फिल्म 200 करों का आकड़ा पार कर पाएगी आपको कह लगता है movie blockbuster हिट होई है या नहीं दूसरा अगर आपने भी film देख ली मिल देख ली वीडियो में जेह